गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स और सुबह मेरा सारा जो साफ़ सफाई का काम होता है, पूजा वगैरह सब कुछ हो चुका है। उसके बाद थोड़ी देर मैं यहाँ पे ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस करती हूँ और उसके बाद ये पौधों में पानी डालने के लिए मैंने इधर पाइप लगाया है, ये यश डालेगा खैर, <laughs> मैं नहीं डालने वाली हूँ। तो चलिए आज की वीडियो में हम बात करते हैं कि हम लोगों में से बहुत सारे, खास करके जो लेडीज़ होती हैं, जो होम मेकर्स होती हैं, वो बहुत ज़्यादा नेगेटिव सेल्फ टॉक करती हैं, क्योंकि उनके पास जैसे अकेले होती हैं, घर का काम भी करती हैं, लेकिन उनके दिमाग में हमेशा कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ उल्टा चलता रहता है। तो ये चीज़ तो एक तो फैक्ट है कि कोई भी चीज़, जो भी चीज़ आप सोचते हो ना, वो कभी ख़त्म नहीं होती। जो हम सोचते हैं, जो हम बोलते हैं आ, कभी भी ख़त्म नहीं होता। लेकिन अगर आप ज़्यादा वो चीज़ को सोचते हो तो आपकी अगर सोचने की इंटेंसिटी ज़्यादा पावरफुल है तो वो चीज़ आपको लाइफ में मैनिफेस्ट होनी शुरू हो जाएगी। तो जैसे कि हम लोग कई बार ऐसा होता है ना कि घर में बैठे बैठे हम पूरे दिन उल्टा पुल्टा सोचते रहते हैं कि ऐसा ना हो जाए, वैसा ना हो जाए, मतलब गलत चीज़ें सोचते रहते हैं। अपने बारे में भी सोचते हैं, अपने परिवार वालों के बारे में भी। मतलब कई बार इसका रीज़न होता है डर की वजह से, कई बार इसका रीज़न होता है अकेलेपन और बहुत तरह की प्रॉब्लम्स होती है। खास करके जब हम अकेले घर में रहते हैं और बच्चे बड़े हो जाते हैं, हमारे पास थोड़ा टाइम होता है फालतू की बातें सोचने का, तो उस समय बहुत सारी लेडीज़ के साथ ये प्रॉब्लम आती है कि वो नेगेटिव सेल्फ टॉक करती हैं, अपने बारे में गलत सोचना है और बहुत तरह की गलत चीज़ें सोचना और धीरे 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 वही चीज़ अपनी लाइफ में अट्रैक्ट करना, जिसकी वजह से उनकी लाइफ और भी ज़्यादा मिजरेबल हो जाती है, क्योंकि वो जितना जिन चीज़ों से बचना चाहती हैं वही चीज़ सोचती रहती हैं, तो वही चीज़ अट्रैक्ट करती है, मैनिफेस्ट करती हैं। तो चलिए अब हम पहले फटाफट से ब्रेकफास्ट बना लेते हैं, फिर हम आगे बात करेंगे। और ब्रेकफास्ट में मैं जो बना रही हूँ ना, तो मुझे खुद ही नहीं पता मैं क्या बना रही हूँ। तो इसमें मैंने शिमला मिर्च और टमाटर मैं फटाफट से काट के डाल दूँगी और उसके बाद ये सूजी का बनने वाला है। और थोड़ी सब्जियों को मैंने थोड़ा सा घी डाला था पैन में और थोड़ा सा पका लूँगी, जिससे कि कच्चा ना लगे। नहीं तो जो लोग कच्ची सब्जियाँ, ये तो खैर कच्ची भी खा सकते हैं शिमला मिर्च और टमाटर, तो स्टीम करना है, तो इसलिए मैंने सोचा थोड़ा सा इनको पका लूँ, क्योंकि हम इंडियंस हैं, हमें तो हर कुछ पका तला भुना <laughs> ये जब तक ना हो तब तक हमारे दिल को तसल्ली नहीं होती, चैन नहीं आती, आ, मतलब आत्मा को शांति नहीं पड़ती। तो इसीलिए मैं थोड़ा सा इसको पका रही हूँ और इसमें घी में पकाएंगे तो उसका टेस्ट अच्छा आएगा। और ये मैं बना रही हूँ सूजी का, तो सूजी मैं थोड़ा ज़्यादा निकाल रही हूँ क्योंकि मुझे एक तो कटोरी वापस करनी है किसी की, तो उसमें थोड़ा सा डाल के दूँगी और थोड़ा ज़्यादा बना रही हूँ ताकि यश के शाम के लिए भी कुछ बन जाए जुगाड़। और इसमें मैंने नमक डाला है, थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर। आप चाहें तो इसमें प्याज वगैरह भी डाल सकते हैं, ये अपनी मर्ज़ी के ऊपर है, जैसा मर्ज़ी बनाना चाहें। तो चलिए सब्जियां हमारी लगभग पक चुकी हैं, थोड़ी सी, बहुत ज़्यादा नहीं पकाया मैंने सब्जियों को। सब्जी में नमक, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर डाला था।
और आप चाहे तो अलग फ्लेवर अगर बनाना चाहते हैं ना तो कोई और मसाला डाल सकते हैं, जैसे पानी पूरी मसाला, पाव भाजी मसाला, और भी बहुत तरह की चीज़ें आती हैं यार, कुछ भी डाल सकते हो। कोई किसी ने रोक तो रखा नहीं है, कुछ ना कुछ नया एक्सपेरिमेंट करना चाहिए। और मुझे ना सुबह के टाइम ब्रेकफास्ट बनाते समय मुझे ऐसा लगता रहता है ना, सुबह जैसे ही यश उठता है ना, उठते ही पूछता है आज ब्रेकफास्ट क्या है। मतलब उस समय मुझे लगता है मैं क्या उसको जवाब दूँ। अगर मैं उसको दलिया बोलूँगी, पोहा बोलूँगी तो फिर वो नाराज़ हो जाएगा, कहेगा फिर सेम फिर सेम, चाहे वो कितने दिन बाद भी बनाऊँ। तो मैंने सोचा कुछ अलग बनाऊँ। और इसको मैं सूजी में मिला रही हूँ, तो इसमें जैसे अगर दही नहीं भी मिलाते हैं ना, जैसे दही चाहें तो थोड़ा दही मिला लें, नहीं तो नहीं भी मिलाते हैं तो टेस्ट वैसा मतलब ये स्पंजी बनता है और ये ढोकला टाइप का बनेगा। अब ये कढ़ाई में मैंने, वैसे मेरे पास स्टीमर है पर मैंने ये सोचा कि कढ़ाई में ही कर लेती हूँ, क्योंकि अब कौन जाके ऊपर वाली मंजिल से उतार के लाए, क्योंकि किचन में उतना स्पेस नहीं है कि हर एक बर्तन मैं किचन में ही रखूँ। तो इसमें मैंने कटोरी में थोड़ा सा इसलिए पानी डाल दिया ताकि इसमें फ़्लोट ना करे, नहीं तो वो पानी के ऊपर फ्लोट करता। और इसमें ये मैंने डाल दिया है बैटर। और बैटर को अगर आप थोड़ी देर आधा घंटा छोड़ दें तो ज़्यादा अच्छा है। मैंने दस पंद्रह मिनट ही छोड़ा था। और ये मैं थोड़ा ज़्यादा बना रही हूँ, लेकिन बन के ये बहुत अच्छा आया था। मैंने एक दिन पहले और बनाया था क्योंकि यश को ये अच्छा लगा। अभी कुछ दिन तो उसको अच्छा लगेगा। कोई भी नई चीज़ मैं ट्राई करती हूँ तो उसको कुछ दिन अच्छी लगती है, फिर कुछ दिन बाद कहता है यार बोरिंग बनाते हो, फिर कुछ और बनाओ। तो सही में यार उस समय समझ में नहीं आता। और चटनी में बना रही हूँ, थोड़ा सा मैंने टमाटर लिया है, धनिया पत्ता और हरी मिर्च, तो और इसमें थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा पानी। बस फटाफट से चटनी मैंने बना के तैयार कर लिया। और ये 18 मिनट मैंने इसको मीडियम फ्लेम पे, मीडियम टू हाई फ्लेम पे हमने इसको पकाया है। और उसके बाद जैसे कि ये टूथपिक वगैरह डाल के हम चेक कर सकते हैं, अगर इसमें चिपकेगा तो पका नहीं है, नहीं चिपक रहा है तो ये पक चुका है। उसके बाद हम इसको बंद कर देंगे और जब हम इसको निकालेंगे ना तो थोड़ा सा ठंडा होने पे निकालें, जिससे कि ये थोड़ा सा ये जो इसकी शेप है वो सही से बन जाए। नहीं तो वैसे आप चाहें तो पहले भी निकाल सकते हैं, लेकिन मुझे जल्दी है तो मैं इसलिए इसको पहले भी निकाल रही हूँ। और सब्जियों को अगर थोड़ा और बारीक काट के डालें तो बिना पकाए भी आप डाल सकते हैं, लेकिन पकाने से थोड़ा और टेस्ट बढ़ जाता है। तो बस इसको मैंने निकाल लिया। इसको चाकू से मैं अलग-अलग वो शेप मतलब इसको कट कर लूँगी ताकि इसको निकालने में आसानी हो। और कोई ये सिलिकॉन का आपके पास ये स्पैचुला हो तो उससे आसानी से निकल जाता है, नहीं तो थोड़ी देर बाद थोड़ा ठंडा होने पे निकाल लीजिए। और इसको मैंने स्क्वायर शेप में काटा है, इसको हम निकाल लेंगे प्लेट में से। उसके बाद आप चाहें तो उसको ऐसे भी खा सकते हैं सांभर के साथ या किसी सब्जी के साथ, चटनी के साथ। जो लोग थोड़े सात्विक हो, मतलब सात्विक नहीं, जो थोड़ा सादा खाना चाहते हो, नहीं तो तड़का लगा सकते हैं। घी डाला है मैंने तड़के में, सरसों, हरी मिर्च और कड़ी पत्ता, तो ये सारी चीज़ें डाली हैं। अब मैंने इसको बंद कर दिया है थोड़ा सरसों और डाल देती हूँ, क्योंकि इसमें जो तड़का लगता है उसका टेस्ट अच्छा आता है। तो ये हमारा पक चुका है तड़का। अब इसमें मैंने ये डाला है और इसको कम से कम पाँच से सात मिनट है ना, मीडियम फ्लेम पे हम अच्छी तरीके से उलट पलट के अच्छी तरीके से पका लेंगे तो इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। चाहे तो बाद में आप थोड़ा सा इसमें नींबू भी निचोड़ सकते हैं या इसी समय तड़के के टाइम में ही आप थोड़ा सा नींबू डाल सकते हैं, नहीं तो ये ऐसे भी अच्छा लगता है। जिनको थोड़ा खट्टा पसंद है नींबू डाल सकते हैं, नहीं तो इसमें बैटर में थोड़ा दही ऐड कर सकते हैं, अपनी मर्ज़ी है यार, नहीं तो छाछ में ही बना लो तो भी बन जाएगा, क्योंकि बनने के बाद बहुत ही अच्छा बनता है, काफ़ी सॉफ्ट स्पंजी बनता है। और ये तैयार हो गया है। और ये मैंने यश के लिए प्लेट लगाई है, मैं तो इतने सजा के कभी नहीं खाती हूँ। और मैं पहले इडली बनाती थी ना, जो राइस इडली होती है, उसको मैं थोड़ा इसी टाइप से तड़का लगाती थी, लेकिन इस टाइप से मैं पहली बार बना रही हूँ। तो मैंने पहले भी एक दिन पहले बनाया था, तो यश को अच्छा लगा, मैंने कहा सही है, जब तक खाएगा तब तक सही है। और ये दुपट्टा मुझे मिल गया तो मैंने दुपट्टा भी ओढ़ लिया, क्योंकि दुपट्टा ना ऐसा होता है कि जैसे कि हमारे सूट पुराने हो जाते हैं, दुपट्टे हम ओढ़ते नहीं हैं घर में, तो वो नए रह जाते हैं। तभी मैंने सोचा दुपट्टा भी ओढ़ ओढ़ के काम करना चाहिए था कि दुपट्टा भी साथ में ही पुराना हो। और कपड़े अब जल्दी सूख जाते हैं, नौ से सवा नौ तक सारे कपड़े मेरे सूख जाते हैं सुबह के फैलाए हुए। और ये कुर्ता मैंने सुबह बीबा का निकाला था पहनने के लिए, और ये थर्टी फोर नंबर साइज़ था। और पहले मुझे आ रहा था, अब मुझे टाइट आ रहा है, पता नहीं मेरा क्या होता जा रहा है, मोटी होती जा रही हूँ दिन ब दिन। और वेट कम करना पड़ेगा यार अब मुझे तो ना, अब तो गली वाले भी बोलने लगे कि पेट निकल रहा है तुम्हारा, तो मुझे अपने ऊपर ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। तो चलिए मैं फटाफट से कपड़े फोल्ड कर लेती हूँ। तो चलिए अब हम बात करते हैं कि जैसे हम लोग बहुत ज़्यादा नेगेटिव सेल्फ टॉक करते हैं ना, उसकी वजह से हमारी लाइफ में बहुत तरह की बीमारियाँ हम अट्रैक्ट कर लेते हैं और नेगेटिव सिचुएशन हम अट्रैक्ट कर लेते हैं, क्योंकि जिस चीज़ से हम बचना चाहते हैं ना, हम वही सोचते रहते हैं, ऐसा ना हो जाए, ऐसा ना हो जाए, तो वही चीज़ के ऊपर हमारा जो सबकॉन्शियस माइंड फोकस करता है तो वही चीज़ हमारी लाइफ में आनी शुरू हो जाती है। जैसे कई लोगों को अपने रिलेशनशिप को लेके बहुत ज़्यादा इनसिक्योरिटी रहती है, कुछ भी इस टाइप का बच्चों को लेके रहता है, तो वो हमेशा नेगेटिव सोचते रहते हैं, सोचते रहते हैं, तो और ज़्यादा ख़राब होने शुरू हो जाते हैं। तो अगर आप चाहते हैं ना कि आपकी लाइफ में अच्छी चीज़ें आएँ, अच्छी चीज़ें आप अट्रैक्ट करें, तो अगर आपको लगता भी है ना कि कुछ ऐसा गलत है, तो आपको नहीं कुछ समझ आता ना, तो आप जो चीज़ चाहते हैं ना अपनी लाइफ में वो लिख लीजिए और उसको तब रिपीट कीजिए। और जैसे ही नेगेटिव थॉट आए ना, तो वो चीज़ फिर जो पॉजिटिव चीज़ आप चाहते हैं ना उसको याद करके फिर आप उसको रिपीट करना शुरू करिए। धीरे धीरे देखेंगे कि आपकी पर्सनैलिटी में काफ़ी चेंज आ रहा है, आपका नज़रिया काफ़ी पॉजिटिव हो रहा है, चीज़ों को देखने का तरीका आपका बदल रहा है। और जो लोग क्रिटिसाइज़ करते हैं, जो लोग एक दूसरे की बुराई करते हैं, उन लोगों से थोड़ा दूर रहने की कोशिश करिए, क्योंकि ये आपका ऑरा नेगेटिव बनाएंगे, आपको भी नेगेटिव बनाएंगे। क्योंकि हम जब किसी की बुराई करते हैं या किसी के बारे में गलत सोचते हैं या गलत बोलते हैं तो हमारा ऑरा भी नेगेटिव होता है। क्योंकि अगर हम कीचड़ किसी के ऊपर उठा के फेंकेंगे ना, तो पहले तो अपना ही हाथ गंदा होता है। तो इस चीज़ से हमेशा बचें। किसी के बारे में आप गलत सोचते भी हैं ना, तो पहले वो चीज़ आपको हार्म करेगी, दूसरे को तो बाद में जो करना होगा वो करेगी, लेकिन आपको गलत करे पहले हार्म करेगी। और आपकी अगर इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा है थॉट की तो दूसरे को हार्म करेगी और फिर उसका जो कर्म का वो होगा ना तो वो आपको बैकफायर करेगा। तो इस चीज़ से हमेशा बचें कि ना किसी के बारे में गलत सोचें, ना अपने बारे में गलत सोचें, क्योंकि थॉट्स हैं कभी डिस्ट्रॉय नहीं होते, कोई चीज़ कभी डिस्ट्रॉय नहीं होती, वो दूसरे एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है। तो ये मैं फेस मास्क लगा रही हूँ। मैं सोच रही थी एक वीडियो बनाने का, लेकिन देखती हूँ टाइम मिला तो ठीक है, नहीं तो लगा लेती हूँ फेस मास्क, नहीं तो ये रखे रखे एक्सपायरी हो जाएगा और <laughs> फिर बाद में मुझे लगेगा मैंने लगाया नहीं। और मैं फेस मास्क लगाने से पहले जैसे पानी से मैंने मुंह धोया है और उसके बाद नारियल तेल से मसाज किया है। नारियल तेल सबसे सस्ता सुंदर टिकाऊ। उसके बाद ही फेस मास्क, ये मामा अर्थ का उबटन, उबटन या मुल्तानी मिट्टी फेस मास्क है, मुल्तानी मिट्टी है, ये लगा रही हूँ। इसको मैं पंद्रह बीस मिनट रखूँगी और फिर थोड़ा सा जो काम है वो कर लूँगी ताकि टाइम भी पास हो जाए, क्योंकि दस पंद्रह मिनट ऐसे बैठ जाओ ना फिर लगता है कि हाँ टाइम वेस्ट हो रहा है, तो इससे अच्छा कुछ काम ही कर लूँ। तो चलिए, जैसे मैं बता रही थी ना कि अगर आप जैसे नेगेटिव लोगों की कंपनी से दूर रहेंगे, नेगेटिव थॉट से दूर रहेंगे ना, तो आपकी ऑरा क्लीन होनी शुरू हो जाएगी और आप अपनी लाइफ में पॉजिटिव चीज़ें, पॉजिटिव लोगों को अट्रैक्ट करेंगे। और ये सूट पहले मुझे खूब ढीला आता था, अब खूब टाइट आ रहा है। <laughs> तो चलिए मैं ऊपर पहुंची हूँ। यहाँ आंधी आई थी एक दिन पहले, उसके बाद ये हाल है, मतलब धूल ऐसे चिपकी हुई है ना, दरवाज़ा जैसे पर्दा वगैरह खुला रह जाए ना तो यही हाल हो जाता है। तो फटाफट से इसको साफ़ कर लेती हूँ, कर्टन भी एक दो दिन में धो लूँगी। एक एग्ज़ाम्पल लेते हैं, जैसे कि आपके हस्बैंड बहुत अच्छे हैं या आपकी वाइफ बहुत अच्छी है, बहुत लॉयल है, लेकिन आप हमेशा उनको शक करते हैं, उनको गलत शब्द बोलते हैं, तो आज ना कल धीरे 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 वो चीज़ें मैनिफेस्ट होनी शुरू हो जाएंगी, वो वैसा ही करना शुरू कर देंगे। तो इस चीज़ का बहुत ध्यान रखें। और आजकल मैं देख रही हूँ, जैसे कई बार ऐसा हो जाता है ना कि स्क्रॉल करते करते मतलब इस टाइप की वीडियोज़ आती हैं कि हस्बैंड वाइफ को चीट कर रहे हैं, वाइफ हस्बैंड को चीट कर रहे हैं, और ये मतलब एक कॉमन प्रैक्टिस सी बन गई है सोसाइटी में। तो इन सब चीज़ों से दूर रहें, क्योंकि जो छोटी छोटी चीज़ें होती हैं ना हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा इफेक्ट डालती हैं, हमें पता नहीं चलता। और ख़ास करके जैसे हम स्क्रॉल करते रहते हैं करते रहते हैं, बहुत तरह की चीज़ें देखते हैं, एक साथ देखते हैं, तो हमारे माइंड में कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं ना जो बिल्कुल स्टक सी हो जाती हैं, और ख़ास करके नेगेटिव चीज़ें, और हमें पता ही नहीं चलता, धीरे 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 वो हमारी पर्सनैलिटी को चेंज करने लग जाती हैं। तो इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ध्यान रखें और जैसे आप सोचते हैं ना वैसी ही चीज़ें आप अपनी लाइफ में अट्रैक्ट करते हैं। अगर आप जैसे खुद का बुरा चाहते हैं, मतलब खुद के बारे में गलत सोचते हैं या दूसरों के लिए भी गलत सोचते हैं, तो आपकी ऑरा में वही चीज़ें आपको अट, मतलब आप अट्रैक्ट करेंगे और धीरे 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 आप बहुत तरह की बीमारियों को इनवाइट करेंगे, अपनी लाइफ में बहुत तरह की ऑब्स्टिकल्स को इनवाइट करेंगे, क्योंकि हमारे आसपास बहुत तरह की इनविजिबल एनर्जी होती है जो कि हम ऐसे देख नहीं सकते। कुछ लोग फील कर सकते हैं, हर किसी हर कोई फील नहीं कर सकता, लेकिन जो फील नहीं कर सकते तो ये मतलब नहीं है कि उनको वो चीज़ इम्पैक्ट नहीं करती। इम्पैक्ट सबको करती है, किसी को कम करती है, किसी को ज़्यादा करती है। खास करके जो लोग नेगेटिव सेल्फ टॉक करते हैं या नेगेटिव थिंकिंग जिनकी रहती है उनको ये ज़्यादा इम्पेक्ट करती है, क्योंकि आपने देखा होगा ना जो लोग जिस टाइप के होते हैं वो अपने टाइप के लोगों को ही अट्रैक्ट करते हैं। तो उसी तरीके से जैसे हमारे थॉट होते हैं ना, उसी टाइप के लोगों एनर्जी को हम अट्रैक्ट करते हैं और फिर हम वही सिचुएशन हमारी लाइफ में आनी शुरू हो जाती है। तो ये चीज़ का बहुत ज़्यादा ध्यान रखें कि कभी भी नेगेटिव सेल्फ टॉक ना करें, और अगर आपके मन में कभी ऐसा आ भी जाता है ना तो उसको पॉजिटिव चीज़ से रिप्लेस करें। और आप अपना, अगर आपको ये नहीं समझ आता कि क्यों आपके मन में आता है, तो जो भी आपके डर हैं या जिस चीज़ से आपको लगता है ना कि आपकी मन में उस चीज़ की वजह से नेगेटिव थॉट आते हैं, तो उस चीज़ को राइट डाउन कर लीजिए। जैसे कि आपको ये डर लगता है कि आपके बच्चे का रिज़ल्ट ख़राब ना आ जाए, या आपके हस्बैंड या वाइफ आपको चीट ना करें, इस टाइप की जो भी चीज़ है ना एक साइड पे लिख लीजिए, जो भी नेगेटिव चीज़ है। उसके बाद उसका पॉजिटिव जो है ना अपोजिट वो लिखना शुरू कर दीजिए। जैसे आपको लगता है कि आपका बच्चा कहीं क्लास में फ़ेल ना हो जाए या कम नंबर ना आए, तो उसके पॉजिटिव में लिखिए कि मेरा बच्चा क्लास में टॉप करता है करता है। पॉजिटिव मतलब उसको प्रेजेंट टेंस में आप करिए, उसको फ्यूचर में नहीं, प्रेजेंट में। मेरा हस्बैंड या वाइफ लॉयल है, मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, मतलब इसी टाइप से जैसे मेरे जो रिलेटिव हैं मुझे बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। अगर आपको लगता है कि नहीं पसंद करते हैं या नहीं बनती है जो भी, मे मेरी सबसे बहुत ज़्यादा बनती है, मेरी पर्सनैलिटी बहुत अच्छी है, मतलब इसका जो भी आप अपोजिट सोचते हैं ना उसका पॉजिटिव आप लिख लीजिए। जो भी चीज़ आपको मन में गलत आती है या किसी के बारे में आपको लगता है ना कि इसने ऐसा क्यों कर लिया, कई बार होता है हमारे मन में जेलसी भी आ जाती है, तो उस चीज़ को तुरंत हम हर चीज़ को हम आइडेंटिफाई कर लेते हैं। कोई भी गलत थॉट आता है ना, हर किसी के पास एक कैपेसिटी होती है कि वो अच्छी बुरी चीज़ में आइडेंटिफिकेशन उनका कर सकते हैं, लेकिन हम क्या करते हैं ना, आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि ये गलत थॉट है, लेकिन हम उसको मज़े ले लेके और सोचते रहते हैं और उसकी खिचड़ी पकाते रहते हैं। तो इस चीज़ से बचिए और जैसे आप पहले नोट कर लीजिए क्या क्या चीज़ें आपको बॉदर करती हैं, फिर उसका अपोजिट लिख लीजिए। जैसे नेगेटिव जो भी चीज़ें आ रही है उसका अपोजिट पॉजिटिव होगा, तो पॉजिटिव चीज़ें लिख लीजिए। और फिर अगर आपको नहीं समझ आता ना, कुछ दिन वो पॉजिटिव चीज़ें कागज़ पे लिख के सामने कहीं लगा लीजिए और उसको बार बार आप देखेंगे ना तो आपके माइंड में बार बार वो चीज़ें चलेंगी। फिर बार बार आप उसको जैसे ही नेगेटिव थॉट आए उसको दोहराना शुरू कर दीजिए। फिर धीरे धीरे देखेंगे कि आपकी लाइफ में ड्रामेटिक चेंज आना शुरू हो जाएगा और आपके जो कई सारे हेल्थ प्रॉब्लम्स हैं ना वो भी अपने आप ही आप देखेंगे कि सॉल्व होने शुरू हो जाएंगे। ये करके देखिए, ये सही में काम करता है। और ख़ास करके लेडीज़ जो घर में अकेले रहती हैं उनके साथ ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है, इसलिए मैं ये बात कह रही हूँ क्योंकि मैंने कई लोगों को देखा है और मतलब मेरा ये रहता है कि मैं हर किसी के साथ घुल मिल जाती हूँ, तो मुझे पता होता है कि हाँ कहाँ पे क्या सिचुएशन है, कौन क्या सिचुएशन फेस कर रहा है। और मैं खुद ही बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करके अ, अभी तक मैंने अपनी <laughs> लाइफ में हर टाइप की सिचुएशन देख ली है, तो मुझे ये पता है कि क्या चीज़ किसको कहाँ परेशान कर सकती है और उसको उससे हम कैसे बच सकते हैं, उससे बाहर कैसे आ सकते हैं। तो इसलिए मैं चाहती हूँ कि जैसे कि बहुत सारे लोग जो परेशानी झेल रहे हैं, अगर आप तक ये वीडियो पहुँची है तो आप उस परेशानी से बाहर निकल सकें। तो चलिए आज का व्लॉग यहीं तक था, मिलती हूँ नई वीडियो में।